नमस्कार, मैं हूं Praveen Gautam. दोस्तों, पीएम मोदी और बीजेपी के तमाम नेता विपक्षी दलों पर, राहुल गांधी पर, इंडिया गठबंधन पर आरोप लगाते हैं कि हमारे बारे में संविधान को लेकर अफवाहें फैलाई गई, चुनाव में इसका फायदा इंडिया गठबंधन को हुआ। संविधान के बारे में विपक्ष भ्रम फैलाने की बात करता है। लेकिन दोस्तों, अगर पीएम मोदी वाकई इस बात को लेकर गंभीर हैं तो अपने बड़े नेताओं के बयान पर संज्ञान लेना चाहिए। subhendu adhikari, जो कि बंगाल में नेता विपक्ष हैं, खुलेआम संविधान की आत्मा के खिलाफ बयान दे रहे हैं। पीएम मोदी के सबसे बड़े नारे की धज्जियां उड़ा रहे हैं। पीएम मोदी का सबसे बड़ा नारा है Sabka Saath Sabka Vikas. पीएम मोदी दावा करते हैं इसी नारे पर उनकी सरकार, उनकी पार्टी काम करती है, Sabka Saath Sabka Vikas. लेकिन subhendu adhikari किस तरह की बयानबाजी कर रहे हैं? लेकिन subhendu adhikari जिस तरह की बयानबाजी कर रहे हैं, अगर पीएम मोदी संविधान के लिए गंभीर हैं तो उस बयान पर संज्ञान लेना चाहिए। कम से कम इतना तो बोल देना चाहिए कि subhendu adhikari, आपने ऐसी बात की है, आपने मेरे नारे का मजाक बनाया है, मैं आपको कभी दिल से माफ नहीं कर पाऊंगा। कम से कम इतना ही बोल दे, जैसा कि प्रज्ञा ठाकुर के बारे में उन्होंने बयान दिया था जब गोडसे के बारे में प्रज्ञा ठाकुर का बयान सामने आया था, वैसा ही बयान पीएम मोदी को इस बात को लेकर देना चाहिए कि subhendu adhikari उनके सबसे बड़े नारे का मजाक बना रहे हैं। क्या कहते हैं subhendu adhikari? 2024 के चुनाव के बाद जिस तरह बीजेपी के नेता बौखला गए हैं और आरोप लगाते हैं कि देखिए फला समुदाय का हमें वोट नहीं मिला, फला समुदाय ने एकजुट होकर इंडिया गठबंधन का साथ दिया, शायद इसी बात को लेकर बीजेपी नेता आहत हैं। और किस तरह का बयान देते हैं subhendu adhikari, Sabka Saath Sabka Vikas की जरूरत नहीं, बंद करो अल्पसंख्यक मोर्चा subhendu adhikari. तो Sabka Saath Sabka Vikas जो कि पीएम मोदी का नारा है, subhendu adhikari कहते हैं उसकी जरूरत नहीं है। आगे subhendu adhikari क्या कहते हैं जरा देखिए। पश्चिम बंगाल विधानसभा में नेता विपक्ष subhendu adhikari ने बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा कि हमें Sabka Saath और सबका विकास की बात करने की जरूरत नहीं है, हम तय करेंगे कि जो हमारा साथ देगा हम उसका साथ देंगे। उन्होंने एक कार्यक्रम में जय श्री राम का नारा लगाते हुए कहा कि हम जीतेंगे और हिंदुओं को बचाएंगे। हम तय करेंगे कि जो हमारा साथ देगा हम उसका साथ देंगे, जो हमारे साथ वो हमारे साथ है। Sabka Saath Sabka Vikas बंद करो, अल्पसंख्यक मोर्चा की कोई जरूरत नहीं है, इसे बंद करो, हम संविधान को बचाएंगे। तो subhendu adhikari खुलेआम पीएम मोदी के नारे की हवा निकाल रहे हैं कि Sabka Saath Sabka Vikas की जरूरत नहीं है, जो हमारा साथ देगा हम उसका साथ देंगे। मतलब यह है कि जो हमें वोट देगा हम उसके लिए काम करेंगे। दोस्तों, subhendu adhikari का यह बयान अपने आप में संविधान की आत्मा के खिलाफ है। देश की चुनी हुई सरकार का एक दायित्व है कि सबके लिए काम करे, बिना वोट बैंक की परवाह किए काम करे। और पीएम मोदी भी दावा करते हैं कि उनकी सरकार की तमाम नीतियां हर समुदाय के लिए एक समान लागू की जाती हैं। फिर subhendu adhikari आखिरकार ऐसा बयान कैसे दे जाते हैं? और अगर किसी टीवी चैनल में हिम्मत है तो इतना घटिया बयान बीजेपी के नेता ने दिया है।
एक समुदाय को एक तरह अनदेखा करने की बात की जा रही है कि बंद करो सबका साथ सबका विकास। अल्पसंख्यक मोर्चा यानी हिंदुओं के अलावा जो बाकी धर्म है उनके लिए बीजेपी का एक मोर्चा है, अल्पसंख्यक मोर्चा, उसमें बहुत सारे मुस्लिम भी शामिल हैं। उसको लेकर subhendu adhikari कहते हैं उसकी जरूरत ही नहीं है। इसके मायने ये हैं कि subhendu adhikari क्या ये कहना चाहते हैं कि हमें उनके वोट की जरूरत नहीं है, जो हमारा साथ देगा हम उसका साथ देंगे और हिंदुओं को बचाएंगे। अपने आप में संविधान की आत्मा के खिलाफ है धर्मनिरपेक्ष भारत में सत्ताधारी पार्टी के नेता का यह बयान। माना कि बीजेपी में पार्टी छोड़कर आए हैं, तृणमूल कांग्रेस छोड़कर आए हैं, लेकिन कहा जाता है, ये देखा गया है कि जो बाहर की पार्टियों से बीजेपी में आते हैं वो ज्यादा इस तरह का हो हल्ला करते हैं। subhendu adhikari भी ऐसे नेताओं में शामिल हैं। देश के प्रधानमंत्री को, सत्ताधारी पार्टी को इस बयान पर सफाई देनी चाहिए। देश की मीडिया को सवाल पूछना चाहिए कि आखिरकार बंगाल में नेता विपक्ष इस तरह की घटिया बयानबाजी कर रहे हैं तो इसके लिए कौन जिम्मेदार है? क्या इस पर जवाबदेही तय नहीं होनी चाहिए? अगर बीजेपी के नेता इस तरह का बयान देते हैं और फिर इंडिया गठबंधन के नेता ये आरोप लगाते हैं कि देखिए संविधान के खिलाफ काम कर रहे हैं, तो फिर आखिरकार बीजेपी नेताओं को दर्द किस बात का होता है जब खुल्लम खुल्ला कहा जा रहा है कि बंद करो सबका साथ सबका विकास, जो हमारे साथ हम उसके साथ। दोस्तों, इस तरह की बयानबाजी कोई एक नेता की नहीं है। बिहार में भी आपने देखा होगा जेडीयू के एक सांसद ने इस तरह का बयान दिया था कि मैं यादव और मुस्लिम समुदाय के काम नहीं करूंगा, चाय पानी पिलाऊंगा, मिठाई खिलाऊंगा, लेकिन काम नहीं करूंगा क्योंकि मुझे वोट नहीं दिया। दोस्तों, इस तरह के बयान अपने आप में संविधान की आत्मा के खिलाफ हैं। आप इस तरह की घटिया बयानबाजी को लेकर क्या सोचते हैं, कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। अगर आप हमारी पत्रकारिता को पसंद करते हैं तो थैंक्स के ऑप्शन के जरिए आर्थिक सहयोग भी दे सकते हैं। इसके अलावा वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।